So hello guys, welcome to my YouTube channel. मैं हूं गौरव और आपका स्वागत है आपके चैनल CTH Gaurav में। और आज है हमारे पास अपडेटेड बलेनो जिसका बहुत टाइम से लोगों को वेट था। सो, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि आपको बलेनो के अपडेटेड फेसलिफ्ट में क्या-क्या चीजें एक्स्ट्रा देखने को मिलती है। सो, चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको इसकी प्राइसिंग बता देता हूँ। सो, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इसकी प्राइसिंग काफ़ी अच्छी प्राइसिंग के साथ जो है काफ़ी सारे अपडेट्स भी इसमें आपको देखने को मिलते हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं की की। तो की आपको पहली वाली बलेनो जैसी ही मिलने वाली है, इसको थोड़ा सा चेंज करना चाहिए था मारुति को। तो अब इंजन की बात करते हैं तो अब आपको इंजन में सिर्फ एक ही ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि 1.2 litre petrol dual jet VVT engine देखने को मिलता है और इसी के साथ सीवीटी हटा दिया गया है और एएमटी आपको सिर्फ देखने को इसमें मिलेगा, जो कि आपको 88.5 bhp और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोवाइड करता है। पर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पैडिंग भी मिल जाती है। सेफ्टी फीचर्स में आपको ABS, EBD, ESP, hill hold assist, 6 airbags, ISOFIX child seat और भी बहुत से फीचर्स मिलते हैं। और मेन बात है कि आपको 6 एयरबैग्स जो है मारुति प्रोवाइड कर रही है अब। सो फ्रंट की बात करें तो आपको यहाँ थोड़ा बोनेट का डिज़ाइन जो है चेंज मिलता है। हेडलाइट्स में भी चेंज मिलता है, आपको सिंगल प्रोजेक्टर दिया है अलग से, उसी के साथ आपको इंडिकेटर मिल जाता है और नीचे आपको 3 DRLs दिए हैं जो कि काफ़ी अच्छे पैटर्न में दिए गए हैं, प्रीवियस वाली से काफ़ी अच्छी एक लुक प्रोवाइड करवा देते हैं। और नीचे की तरफ आपको एलईडी फॉग लैंप्स भी मिलते हैं with chrome garnishing. Centre grille में भी चेंज किया गया है और थ्री सिक्स यहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा भी ऐड किया गया है, आप देख सकते हैं, जो कि बहुत ही एक बेहतरीन बात है। फ्रंट में टायर साइज आपको सेम ही मिलता है 195 55 R16 with alloy cut dual tone design के साथ। टोटल वेट में जो है 55 केजी जो है इंक्रीज किया गया है, ऐसा मारुति का कहना है। सो, अब बात करते हैं इंटीरियर्स की, तो यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको मल्टीपल चेंजेस देखने को मिलेंगे, ऑलमोस्ट सारे ही न्यू फीचर्स से जुड़े हैं। यहाँ मिलते हैं यहाँ मिलते हैं बलेनो के HUD के बटन्स। HUD, HUD से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। ऐसी आपको HUD मिलती है जिसमें आपको टैकोमीटर, टाइम, ब्राइटनेस, पोजीशन और भी बहुत से चेंजेस आप कर सकते हैं। व्यू बटन से आप 360 डिग्री कैमरा में कैमरा के व्यू चेंजेस कर सकते हैं। उसके साथ ही ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ का बटन मिलता है। यहाँ नीचे आपको automatic start stop system on off करने का स्विच मिलता है, हेडलाइट्स लेवलिंग स्विच और यहाँ स्टॉप, स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है। अब बात करते हैं ड्राइवर साइड डोर की। ड्राइवर साइड डोर पे आप देख सकते हैं 3 कलर कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे black, blue and silver colour का कोई भी सॉफ्ट टच मटेरियल नहीं यूज किया गया है यहाँ पे। यहाँ पे आपको प्लास्टिक ही मिलती है, बट क्वालिटी को थोड़ा सा इम्प्रूव किया गया है। नीचे की तरफ थोड़ा लेदर टच भी आपको मिल जाता है। बटन्स आपको ऑलमोस्ट सेम मिलते हैं सारे। मारुति मारुति को इनकी क्वालिटी को थोड़ा सा चेंज करना चाहिए था, बट आपको सेम ही देखने को मिलते हैं प्रीवियस वाली बलेनो जैसे। नीचे आपको स्पीकर मिलता है जिसका डिजाइन में थोड़ा चेंजेस किए गए हैं। बोतल होल्डर मिलता है सेम साइज जितना पहले आता था। यहाँ नीचे आपको अब बूट और फ्यूल लिड ओपनर बटन एक साथ दिए हैं, जो काफी अच्छी बात है। पहले फ्यूल वाला बटन जो है सीट के नीचे आपको मिलता था, अब स्टीयरिंग व्हील भी आपको एकदम नया दिया गया है। सो नया क्या मिलता है इसमें, नीचे से फ्लैट बॉटम और सेम एज जो आपका स्विफ्ट में मिलता है वही as it is with button design के साथ आपको मिल जाता है। बटन्स भी आपको चेंज मिलते हैं इसमें, जो कि एक अच्छी बात है और अच्छी लुक भी दे रहे हैं। राइट में आपको क्रूज कंट्रोल के बटन मिलते हैं और लेफ्ट में वॉल्यूम बटन्स, मोड्स के रिलेटेड बटन्स आपको मिलते हैं और यहाँ नीचे की तरफ आपको कॉल से रिलेटेड बटन मिलते हैं। स्टीयरिंग कॉलम आपका टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट मिलती है, डिपेंड्स करता है आपके मॉडल पे। इधर लेफ्ट साइड आपको वाइपर कंट्रोल्स मिलते हैं, बट ऑटोमेटिक वाइपर जो है नहीं मिलता इसमें, जो कि मारुति को ऐड कर देना चाहिए था। राइट में आपको लाइट्स के सारे कंट्रोल देखने को मिलते हैं विद ऑटोमेटिक लाइट्स। एमआईडी की बात करें वो भी आपको चेंज मिलती है, जो आपके मीटर्स है उनका डिजाइन भी चेंज किया गया है, बट एमआईडी आपको ऑलमोस्ट सेम ही मिलती है डिज़ाइन एंड शेप में, बट काफ़ी ज़्यादा फीचर्स को चेंज किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे motion track screen, clock design को चेंज कर दिया गया है और बहुत छोटे मोटे चेंजेस किए गए हैं अंदर। फिर अब एक और बड़े अपडेट के बारे में बात करते हैं जो कि आता है आपका स्मार्ट प्ले प्रो स्क्रीन, जो कि आपकी पहली प्रीवियस बलेनो से काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड है। पूरा यहाँ पे न्यू स्क्रीन और यूआई मिलता है आपको, काफ़ी अच्छा यूआई मिलता है, मिनिमल और बहुत ही रिस्पॉन्सिव यूआई देखने को मिल जाता है। काफ़ी सारी बातें कार्स बोल के भी आपको बताती है, लाइक वॉइस असिस्टेंस भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स में मिलता है इसमें। लाइक फ्यूल लेवल की वार्निंग देती है, फ्यूल लो लेवल की warning, navigate to nearest fuel centre और भी बहुत सारे ऐसे जो फीचर्स है उनको गाड़ी जो है बोल के बताती है वार्निंग्स वगैरह को। सो ये एक काफ़ी एक अच्छा स्टेप है। यहाँ पे आपको ट्रिप इन्फो, टाइम, यहाँ म्यूज़िक रिलेटेड और यहाँ पे फ़ोन अगर कनेक्ट है तो उसकी इंफॉर्मेशन मिलती है। सेटिंग में आपको ये सारी सेटिंग्स मिलती है, एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले भी मिलता है। फुल डिटेल्स में वीडियो आपको बाद में देखने को मिलेगी टच स्क्रीन की और इंफोटेनमेंट सिस्टम की। सो स्टे ट्यून्ड, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को ताकि आप वीडियोस को मिस ना कर पाए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। नीचे आपको टच शॉर्टकट बटन्स मिलते हैं। मैं टच बटन्स का ज़्यादा फैन नहीं हूँ क्योंकि टच बटन्स जो होते हैं ड्राइविंग करते हुए थोड़े से मतलब हार्ड हो जाते हैं रीच करना, उनको यूज़ करना। यहाँ पे एसी वेंट्स मिलते हैं, नीचे एसी के कंट्रोल मिलते हैं जो कि पूरे न्यू स्टाइल में मिलते हैं आपको। थोड़ी सी क्वालिटी और डिज़ाइन बेटर किया गया है प्रीवियस बलेनो से। फीचर्स जो मिलते हैं वो ऑलमोस्ट सेम ही है। इसकी भी अलग से एक वीडियो मिल जाएगी आप सबको जल्दी ही। पर में auto dimming rear view mirrors मिलता है। उसके बाद यहाँ आपको सेम डिज़ाइन हेलोजन लाइट्स मिलती है जो थोड़ा चेंज करना चाहिए था इनको, इवन की एलईडी तो दे देनी चाहिए थी। वैनिटी मिरर विद लाइट्स दोनों ही साइड आपको मिलता है। हालांकि ये काफ़ी छोटा मिलता है as compare to Windows. Centre में भी सेम लाइट्स मिलती है आपको। ऊपर सीट्स की क्वालिटी थोड़ी इंप्रूव की गई है और कंफर्टेबल सीट्स मिलती है। यहाँ पे सेम साइज का ग्लव बॉक्स मिलता है आपको, कोई भी कूल ग्लव बॉक्स नहीं मिलता, नॉर्मल ग्लव बॉक्स मिलता है। सो डैशबोर्ड में काफ़ी अच्छा एक चेंज देखने को मिल जाता है। सिमिलर टू आप कह सकते हैं टाटा नेक्सॉन जैसा आपको फील हो सकता है, क्योंकि उसी तरह की लुक थोड़ी सी इन्होंने रखी है इसकी। आप देख सकते हैं तीन पैटर्न्स में रखा है। सो आपको उस तरह की लुक फील हो सकता है टाटा नेक्सॉन जैसा। सो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको भी ये टाटा नेक्सॉन जैसा फील हो रहा है कि नहीं। नीचे आपको एक यूएसबी और 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट मिलता है, दो कप होल्डर्स, इधर 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, सेम डिजाइन में गियर लेवर मिलता है। Almost armrest with sliding feature finally इसमें आपको मिल गया है। सो अब आप आर्मरेस्ट को जो है स्लाइड भी कर सकते हैं। सो चलिए जल्दी से पीछे चलते हैं। सो स्पेस काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको मिल जाता है। स्पेस से जुड़ा आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू आपको नहीं आने वाला। पहले भी बलेनो में काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता था और अभी भी सेम ही स्पेस आपको मिलता है। यहाँ पे आपको मैगजीन होल्डर जो है सिर्फ पैसेंजर साइड सीट के पीछे ही आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे फाइनली आपको रियर एसी वेंट भी मिल जाते हैं। नीचे आपको एक टाइप सी और एक रेगुलर यूएसबी सॉकेट मिलता है जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। नीचे स्पेस मिलता है एक्स्ट्रा। ये आपको थोड़ा ग्लॉसी लुक में दिए हैं। सो आप देख सकते हैं कि जो साइड में जिसपे आपके विंडो के बटन जो माउंट है उस पे आपको जो है काफ़ी ग्लॉसी लुक दे दिया है। पहले जो है नॉर्मल प्लास्टिक ही यूज़ की गई थी, अभी थोड़ा सा उसको फिनिश जो है अच्छी कर दी गई है, ग्लॉसी लुक में आपको दे दिया गया है यहाँ। सो अब बात कर लेते हैं बूट स्पेस की। बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट सेम ही बूट स्पेस आपको मिलता है। 318 लीटर का बूट स्पेस आपको मिलता है। आपको जो लोडिंग लिफ्ट है थोड़ा सा हाई मिलता है इसमें, और नीचे आपको जो स्पेयर टायर मिलता है वो आपको आर फिफ्टीन मिलता है, आर सिक्सटीन नहीं मिलता है। सो होप गाइज कि आप सबको वीडियो पसंद आई होगी, आप सबके लिए यूजफुल रही होगी। और यही था आज की वीडियो में। अगर आपका कोई भी कमेंट या क्वेश्चन है, क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं डेफिनेटली आंसर करूंगा। फिर मिलते हैं एक और ऐसी बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स, जय हिंद।
Sometimes I struggle in this place.